नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
कोकराझार में अमित शाह की चुनावी हुंकार, कहा बोडो समस्या समाप्त, असम का होगा पूरा विकास। जी हां, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने असम के कोकराझार जैसे जनजातीय क्षेत्र में एक जनसभा को संबोधित किया। आगामी विधानसभा चुनाव को देखते हुए उन्होंने लोगों से कहा कि हमारी सरकार ने सभी वादों को पूरा करने का काम किया है। बोडो समस्या पूरी तरह से खत्म हो चुका है। बोडो शांति समझौता के एक साल पूरा होने पर अमित शाह ने कहा कि कांग्रेस ने कई समझौते किए पर उस पर अब तक अमल नहीं किया गया, लेकिन मोदी सरकार ने न केवल बोडो समझौता किया बल्कि असम में शांति युग की शुरुआत भी हुई है। उन्होंने विधानसभा चुनाव का जिक्र करते हुए कहा कि अभी हमने सेमीफाइनल जीता है और फाइनल मैच पूर्ण बहुमत से जीतेंगे। हमारी सरकार पूर्वोत्तर विकास के कार्य को पूरा करने का काम करेगी। कांग्रेस ने कभी भी अपने वादे पूरे नहीं किए। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने ईंधन की बढ़ती हुई कीमतों को लेकर सरकार पर किया कटाक्ष, कहा गैस, डीजल और पेट्रोल में बेतहाशा वृद्धि। जी हां, कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने ईंधन की बढ़ती हुई कीमतों को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा और कहा कि लोग महंगाई की मार झेल रहे हैं और मोदी सरकार कर इकट्ठा करने में व्यस्त है। एक दिन में चौथी बार कीमतों में वृद्धि के बाद देश में पेट्रोल और डीजल की कीमतों के अब तक की सर्वाधिक ऊंचाई पर पहुंचने के एक दिन बाद कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने यह टिप्पणी की है। आपको बता दें कि गांधी ने ट्वीट करते हुए लिखा कि Modi ji GDP, gas, diesel और पेट्रोल में बेतहाशा वृद्धि लाए हैं। उन्होंने कहा कि लोग महंगाई से परेशान हैं और मोदी सरकार कर इकट्ठा करने में व्यस्त है। गौरतलब है कि कीमतों में वृद्धि के बाद Delhi में पेट्रोल पचासी दशमलव सात शून्य रुपये प्रति लीटर और मुंबई में बानवे दशमलव दो आठ रुपये प्रति लीटर की दर से बिक रहा है। इंडियन रेलवे में एक अप्रैल से शुरू हो सकती है नियमित सेवाएं, जारी होगा नया टाइम टेबल। जी हां, कोरोना महामारी और लॉकडाउन के बाद से बंद भारतीय रेल की नियमित यात्री सेवाओं को अप्रैल से पहले की तरह चालू किया जा सकता है, लेकिन ट्रेनों के संचालन के लिए रेलवे नया टाइम टेबल लागू कर सकती है। वर्तमान में रेल सेवा का परिचालन विशेष मेल एक्सप्रेस ट्रेन चला रहा है, जो कि पूरी तरह से आरक्षित है। कुछ जगह लोकल व उपनगरीय सेवाएं भी शुरू हो गई हैं, लेकिन 35% यात्री ट्रेनें अभी भी बंद हैं। दरअसल भारत में टीकाकरण नियमित शुरू होने के बाद भारतीय रेलवे अपनी यात्री ट्रेन सेवाओं की समीक्षा कर रही है। अभी 1150 मेल एक्सप्रेस गाड़ियां विशेष श्रेणी में चल रही हैं। इन गाड़ियों की लगातार संख्या बढ़ रही है। रेलवे मंत्रालय के सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक सब कुछ ठीक रहा तो अगले वित्त वर्ष में 1 अप्रैल से भारतीय रेल अपनी नियमित रेल यात्री सेवाओं को शुरू कर देगी। रेलवे की तैयारी नए टाइम टेबल को लागू करने की भी है, जिस पर पिछले एक साल से काफ़ी काम किया जा चुका है।
Delhi एम्स में भर्ती हुए लालू प्रसाद यादव, किडनी 25 प्रतिशत कर रही है काम। जी हां, चारा घोटाले में सजा काट रहे आरजेडी प्रमुख और बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद यादव की तबीयत बिगड़ने के बाद देर रात को Delhi एम्स में भर्ती कराया गया है। एम्स के डॉक्टरों की एक टीम उनका इलाज कर रही है। आपको बता दें कि उन्हें शनिवार रात रांची के रिम्स अस्पताल से Delhi एयर एम्बुलेंस से लाया गया। जानकारी के मुताबिक लालू प्रसाद यादव को सांस लेने में तकलीफ हो रही थी, उनके फेफड़े में पानी भर गया है। रिम्स के डॉक्टरों ने लालू यादव को निमोनिया होने की पुष्टि की है। किडनी 25 प्रतिशत ही काम कर रही है। आपको बता दें कि चारा घोटाले में जेल भेजे जाने के बाद लालू यादव रांची के रिम्स में करीब ढाई साल से अपना इलाज करवा रहे थे। भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन का दावा, पश्चिम बंगाल में बहुमत वाली बनाएंगे सरकार। जी हां, बिहार विधान परिषद के सदस्य एवं भाजपा के राष्ट्रीय प्रवक्ता शाहनवाज हुसैन ने कहा कि कन्याकुमारी से कश्मीर तक कमल खिल रहा है, अब पश्चिम बंगाल की बारी है। बंगाल में भी भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी। यही नहीं, केरल भी हम ही जीतेंगे।